हेलो माई डियरे स्वागत है मेरे यूटूब चैनल स्वारव और कुंदन क्लासेज में बाव आज हम लोग अलगे टाइप 3 के बारे में ठीक है जो कि बेसिक आइडेंटिटी से रिलेटर होगा जिसमें मूल सरविंगा जितने भी होते हैं सारे के सारे फर्मूला के बारे में स्ट्री करेंगे देखिए फर्मूला नमबर नमर वन जो है a plus b का whole score a plus b क्या होता है तो a square plus b square plus 2ab हम लोग इस को a plus b को whole square को ये भी बोल सकते हैं a minus b का whole square plus 4ab इसको determine करिएगा तो यहां से दोनों प्रक्ष हापस में बराबर हो जाएंगे ठीक है फर्मूला नमबर 2 में देखोगे a minus b का whole square जो है a square plus b square minus 2ab होता है ठीक है और इतना बराबर a plus b के format में क्या बोल सकते हैं माइनस b का whole square को हम ये भी बोल सकते हैं कि a plus b का whole square minus 4ab clear है जी अब देखिए फर्मूला नमबर 3 में लिखा हुआ है कि a square minus b square is equal to a plus b और a minus b हुणा में होता है ठीक है इसका भी mathematics में सबसे ज्यादा usage होता है ये फर्मूला काफी important है और बहुत सारे questions में इसका usage होता है clear है next देखोगे चार नमबर फर्मूला है कि a plus b का whole cube is equal to a q plus b q plus 3ab into a plus b होता है ठीक है यहां से सवाल आते हो या ना आते हो लेकिन इसके इसी फर्मूला को अधार मानकर यहां सब्सक्राइब को फर्मेट से जरूर मैंने बताया था पीछे आपको पहले बता भी चुक्या है maximum सब्सक्राइब क्या हो जाएगा तो a plus b का whole cube तो पहले से है और यह टर्म यहां से उठकर जाएगा ट्रंसपर होगा माइनस में हो जाएगा तो a plus b की बरबर क्या हो जाएगा a plus b का whole cube माइनस 3ab into a plus b होता है ठीक है फर्मूला नमबर पांच है बावो हम लोगा a minus b का whole cube बरबर a q minus b cube minus 3ab into a minus b होता है clear है यहां से भी अगर हम a q minus b क्यों निकालना चाहेंगे तो a q minus b q बरबर क्या हो जाएगा तो a minus b का whole cube plus 3ab into a minus b होगा ठीक है यह दोनों format हम सवाल type 2 में बता चुके हैं आपको ठीक है आगे फर्मूला दिया हुआ है फर्मूला नमबर 5 है जो आपका वह यह लिखा हुआ बावो पांच नमबर फर्मूला कि a minus b का whole cube is equal to a q minus b q minus 3ab into a minus b अब वहां से a q minus b q निकालिएगा तो a minus b का whole q plus 3ab into a minus b ठीक है फर्मूला नमबर 6 में दिया हुआ है कि a q plus b q बॉराबर क्या होता है भाई तो फैक्टर फर्मूला इसका यह भी होता है चार नमबर में तो मैं बता चुका आपको a q plus b q क्या होता है लेकिन 6 नमबर में देखिएगा a q plus b q क्या फैक्टर फर्मूल फर्मूला नमबर के a q minus b q बरबर similar a minus b into a square plus b square plus a b दोनों में डिफरेंस के बापो देखो जब a q plus b q के बारे में दिया रहेगा तो यह सब सेम रहेंगे प्लस तो रहेंगे बस यहां बीच सेकेंड वाले टर्म में बीच में माइनस है ठीक है और a q minus b q में यह सारा के सारा ट लोग 8 नमबर फर्मूला से पढ़ेंगे पहले ही आपको याद दिला दे रहा हूं एक बार फिर से समझेगा 8 नमबर फर्मूला क्या है कि a plus b plus c का whole square is equal to a square plus b square plus c square plus 2ab plus 2bc plus 2ca आप यहां से two common ले लेंगे अगर तो two common लेंगे तो क्या हो जाएगा a b plus b c plus c a भी हो जाएगा बात को याद रखिएगा ठीक है यहां से अगर two common लेंगे तो two बाहर आ जाएगा a b plus b c plus c a अर्थाथ हम यह भी बोल सकते हैं कि a plus b plus c का whole square क्या होता है तो a square plus b square plus c square plus 2 into a b plus b c plus c अब देखो होता क्या है कि अगर a plus b plus c का मान दिया रहेगा a square plus b square plus c square का मान दिया रहेगा तो आपसे a b plus b c plus c a पूछ ले जाएगा अगर यह वैलो दिया रहेगा और यह वैलो दिया रहेगा तो आपसे a plus b plus c पूछ ले जाएगा तीनों variable में से कोई भी एक variable maximum पूछा जा कि a plus b plus c का whole q बरबर क्या होता है तो aq plus bq plus cq plus 3 into a plus b into b plus c into c plus a होता है ठीक है यहाँ से भी कभी-कभी questions बनते हैं एक बर फिर से हम लोग 8 नमर को घिर दे रहे हैं 8 नमर फर्मूला आज का में फर्मूला माना जाएगा क्योंकि यहीं से questions maximum हों लोग करेंगे चलिए सवाल नमर हम लोग बाबू अल्जबरा में 35 तक कर लिये थे आज हम लोग 36 नमर question study करेंगे जो टाइप 3 का पहला questions होगा ठीक है देखोगे questions 36 नमर questions क्या कह रहा है दिया हुआ है आपके questions में क्लास कि a plus b plus c बराबर 7 दिया है और a square plus b square plus c square बराबर उन्हें इस दिया है तो हमसे a b plus b c plus c a कमान पूछ रहा है अभी मैंने बताया कि 8 नमर फर्मूला के बारे में आपको बताया था कि देखिए यहां से अगर 2 common लिजिएगा तो क्या बन जाएगा 2 into a b plus b c plus c a बन जाएगा तो हम डारेक्ट लिखेंगे साथ का a square सई है साथ का a square is equal to देखिए a square plus b square plus c a square के जगा क्या लिखा है भाई तो उन्हें इस लिखा है तो उन्हें इस लिख दिया ठीक है बाबु अगर हम यहां से two common लेंगे यहां से two common लेंगे तो टूक बाहर ले लिए अब हमारे पास क्या खिना तो a,b बचे गया, plus bc बचे गया, the plus c,a बचे गया, सइए है। अब देखिये, कि यहां से suggest रिखा यहां से 25ते 49 को ब्येर स्वानर ले जयांगे ट्राशपर्ड करेंगे, what does minus लिख तो बचे है, तो 29 को बचे गया समनरे ही 29 मैनस कर देंगे, legitimate 30 हो जाये गया, हमारे पास 30 आ गया और 30 बराबर क्या बचे गया 2 into ab plus bc plus c a बचे गया सहीए अब बताइए 2 से 30 को divide कर देंगे तो क्या हो जाएगा 15 हो जाएगा तो it means हम कह सकते हैं कि ab plus bc plus c a का जो value आ गया वो कितना आ गया 15 आ गया दिखेंगा बाबू हम लोग question number 36 के बाद question number 37 से हम लोगा ठीक है 37 number questions यह दिया हुआ है class कि a plus b plus c बरबर 6 है ठीक है और a plus b plus c बरबर 6 है तो a b plus b c plus c a बरबर कितने दिया हुआ है 10 दिया हुआ है तो a square plus b square plus c square का मान क्या होगा तो उसी तरह से देखिए rule number 8 में मने बता था a plus b plus c whole square तो whole square दिया हुआ था तो a plus b plus c का जगा क्या दिया है 6 तो 6 का square कर देंगे ठीक है फर्मूला याद रखोगे आप लोग a plus b plus c का whole square में तो a plus b plus c का मान 6 दिया है तो 6 का square हो जाएगा अब आपका मान होता है a square plus b square plus c square ठीके आप फोलस 2 into a b plus b c plus c है तो इसका मान कीतना दिया है 10 तो गुर्णा 10 हो गया सही है अब बताइए 6 का square कितना होता है 36 होता है तो हमारा हो गया value कितना भाई 36 हो गया माइनस 10 दुना 20 20 को हम माइनस कर देंगे और इधर क्या बच गया a square plus b square plus c a square बच गया ठीक है तो अब बताइए इसका value अगर हमको निकालना रहेगा तो यह value निकालने के लिए 20 36 में से 20 घटा देंगे कितना आ जाएगा 16 that means option number c ठीक है हमारा सवाल का अंसर कितना हो गया c हो गया यह दोनों एक ही format पर questions था clear है चलिए देखिए questions number 37 के बाद questions number 38 है बाबु आपका 38 number questions यह दिया हुआ है ठीक है बाबु देखिए questions number 38 है हम लोगा दिया हुआ है कि a बराबर x plus 1 by x b बराबर x minus 1 by x तो value find out करना है a power 4 minus 2a square b square plus b power 4 is equal to what अब देखिए यह जो value find out करना है उसमें x का कहीं भी जिकर नहीं है बस a और b से related मतलब है तो हम लोग करेंगे क्या कि x का कुछ भी मान लेंगे एक ऐसा मान लेंगे जहां से 0 या 1 हो जाए ठीक है या जितना minimum value परदान करें a और b का बड़ा value नहीं मतलब x का हम बड़ा value नहीं लेंगे दम छोटा value लेंगे कि a और b का minimum मान मिले जहां से हम यहां पूट करेंगे तो आसानी हो तब समझिए अगर हम बाबु एक्स बड़ाबर 1 ले लेते हैं x बड़ाबर क्या ले लेंगे तो देखिए a बड़ाबर क्या मिल जाएगा one plus one by one बड़ाबर दो मिल जाएगा और b बड़ाबर क्या मिल जाएगा one minus one by one बड़ाबर जीरो तो one minus one बड़ाबर क्या हो जाएगा जीरो तो b बड़ाबर 0 मिल गया अब देखिए यहां पूट करेंगे तो a का value क्या मिला है दो मिला था दो के पावर कितना हो गय गया 16 मिल गया सब्सक्राइब बेस्ट अप्रोच है बेसिक आप लोग बनाने कोसिस करोगे ठीक है बट यहां पर पुटिंग वहलू बहुत मस्ट होता है जहां से अंसर पॉसिबल होता है जहां से इंडिटर्मिनेट परमेट न मिले तो हम लोग पुट वहलू करेंगे यह कर द। बस्ता यह का है अगर हम लोग asleep लेंगे तो कि अध्य का दर्वाइक और बीजबीक करें तो क्याaimerी एगा ऑपर में हम लोग लोग तो वै तो बीज you अ जाएगा ठिक है और एक कट एगा तो c c कटेगा तो a b हो जाएगा चलेमNext क्लेयर है और बराबर में क्या जाएगा ऩर अब बताइए ऐब प्लस upon c plus c ये का मनन क्या धिया हुआ है नहीं दिया हुआ है ठीक इस्जुनति प्लस ci का मनने दिया हुआ थे एबी प्लस Aurora c a बरबर होगा क्या तो 2 a b c हो जाएगा ठीके a b c plus c a बरबर क्या हो जाएगा 2 a b c हो जाएगा यह बात रहाएगा अब बताये कि a-plus b-plus c का whole square rule number 8 पर मने क्या बताया था की a plus b plus c का whole square का formula बताया था तो देखिए a plus b plus प्यूसल सी और शे जिञाएम इने कहले के शओ को उसका सब्सकता है उतना बड़ार क्या होता है इससुक्र प्लस इसका सब्सकते होता है इसके किया हैً सुस्पक प्लस दिया हुआ तो सब्सक्राइबां है अब लोग भेल का तो इन्टु हुआ हमेने फ़र मनें ने B C हो गया ठिक है अब बताईए यहां से दो दुना कितना हो गया 4 A B C हो गया अब यह 6 को उधर ले जाएंगे तो 9 में से 6 घड़ जाएगा तो माइनस 3 हो जाएगा, 9 में से 6 घड़ जाएगा, 3 हो जाएगा, अब ये 4 बटे में जाएगा तो क्या आजाएगा आँसर? 3 बटे, 4 आजाएगा, यानि कि हम लोग ये कह सकते हैं, कि ABC का अगर मान निकलना चाहेंगे, तो 9 में से 6 तो घट गया, 3 आ गया, और ये 2 दूना 4 बटे में जाएगा, 3 बटा, 4 अपना आंसर हो जाएगा, सही है, फिर से समझेगा सवाल को, जो बीच वला टर्म है, यहां से LCM लिए, तो ABC आ गया, LCM लिए, तो ABC उपर में क्या गया, BC प्लस CA प्लस AB, या AB प्लस BC प्लस CA, बरबर में क्या 2, अब याद रखेगा कि AB प्लस BC प्लस CA का मान केतना आ गया, 2 ABC आ गया, अब रूल लंबर 8 तेखिए, रूल लंबर 8 का था है, कि A प्लस B प्लस C का मान 3 दिया, 3 का स्कौर कर दिया, प्लस B प्लस C का होले स्कौर क्या होता है, तो A स्कौर प्लस B स्कौर प्लस C square इसका मान 6 दिया है 6 लिख दिये प्लस 2 इंटू AB प्लस BC प्लस C तो इसका मान आ गया है 2 ABC तो 2 ABC तो दू दूना कितना हो गया 4 ABC और 6 उधर हो गया माइनस हो गया तो 9 में से 6 घट गया 3 और 4 बटा में आ गया क्लियर है जी चलिए कोश्चंस नमबर हम लोग 49 क्लियर किये कोश्चंस नमबर 40 है अपका बाबू 40 नमबर कोश्चंस यह दिया हुआ है कि A power 4 प्लस B power 4 बरबर A square B square तो A power 6 प्लस B power 6 का मान क्या होगा ठीक है आप खुदी सोचिए कि अगर हम लोग A power 6 प्लस B power 6 को क्या हम लोग A square ठीक है A square का whole cube प्लस B square का whole cube लिख सकते हैं इतना तो कर ही सकते हैं अब बते यह अगर हम लोग इस पूरे को A माल लेंगे इसको B माल लेंगे तो AQ plus B कीव हो गया अब आब देखी AQ plus B कीव और अब फर्मूला क्या होता है A plus B थो A के जगह क्या आगया है A square plus BA square तो A square प्लस B हो गया अब देखिए A plus B हो गया इंटू A factor फर्मूला याद करिए छे या सात नमर मैंने बत इस beimाटर्म को उधर लेकर चल जाएंगे तो मैनए सब्सक्वरा यह क्याओं अगर यहाँ से नियुक्त कर रहां जीनुकर कर रहा है डिट क्टेंगे तो हमारा आंसर क्या जाएगा जीरो आ जाएगा तहीं सवाल को उत्र क्या हो जाएगा जीरो एक बार फिर से समझ्च रहाएगा इस टर्म में इसको यहीं पछोड़ देंगे इसको अगर हम डोग उठाकर उधर ले जाएंगे तो माईनस हो मतलब कि a power 4 plus b power 4 minus a square b square equal to 0 इसको याद रखेगा कि यह 0 value दे रहा है अब 1 power 6 plus b power 6 का मान निकलना ते इसको हमने लिख दिया a square का whole क्यों plus b square का whole क्यों मतलब a q plus b क्यों फर्मूला अपलाई किये a plus b into a square plus b square minus a b इसका मान क्या आ गया है 0 आ गया है यह लिखा हुआ है a power 4 plus a square plus b a square b square plus b power 4 बरबर 8 फिर समझे questions no 41 जो दिया हुआ है ठीक है a power 4 plus a square b square plus b power 4 बरबर 8 लिखा हुआ है फिर a square plus a b plus b square क्या लिखा हुआ है चार लिखा हुआ हमको a b बरबर निकालना है क्या होगा आप फर मूले जाद रखेए कि दिखें दिया हम से a power 4 plus a square b square plus b power 4 बरबर क्या होता है कि a square plus a b plus b square into a square minus a b plus b square तब बताए इसका value तो 8 है और इसका value 4 है इसको उधर लिकर जाएंगे जब तो भागा हो जाएगा minus नहीं होगा क्योंकि दुनों आपस में गुणा में है ठीक है तो 8 बटा 4 बरबर क्या जाएगा तब तो हम कह सकते हैं कि इसका जो मान हाएगा मतलब a square minus a b plus b square का मान कितना हो गया फिक है और a square plus a the square के मान कितना दिया है चार दिया है दोनों equations में मतलब इसको अगर हम equations 1 मान ले और इसको equations 2 मान ले और 1 में से 2 को घटा देंगे बाबू तो देखिए minus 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 ठीक है अब ये तो cancel हो जाएगा यह भी cancel हो जाएगा minus 2ab अब 2 में से minus चार खट हैंगे तो minus 2 तो minus minus यहां से क्या हो जाएगा खत्म अब Bताईए हमारे पास क्या आ गया है जो एभी बरभर 2 तो a-b बरभर कितना मिल गया हमारा answer कितना हो गया 1 हो गया A B कमन कितना हो गया भाई 1 हो गया बस आप याद रखिएगा कि A power 4 plus A square B square plus B power 4 बढ़ाबर formula होता है क्या A square plus A B plus B square into A square minus A B plus B square दोनों एकदम याद रखना कफी असान है देखिए A square plus B square plus A B A square plus B square minus A B ठीक है तो ये formula होता है इसका मान इतना होता है ये भैलो याद रखिएगा formula के तौर को ठीक है second method है बाबो इसका second method क्या दिया हुआ है ठीक है second method क्या दिया हुआ इसका देखिए ध्यान से समझेगा second method कि हमारे questions में लिखा हुआ था A power 4 plus A square B square plus B power 4 इसको हम उठाकर हटाएंगे यहां से तो 8 minus A square B square हो सकता है इसको हम लोग 1 मान लिए ठीक है आप देखिए यह भी question में दिया है कि A square plus B A B plus B square वर वर क्या दिया है 4 तो हम लोग A square plus B square का मान निकलना चाहेंगे तो 4 बराबर A B जाकर उधर माइनस हो जाएगा A square हो गया और इसका हम 4 minus A B का बर किये तो 4 minus A B का whole square आ गया अब देखिए इसका हम A plus B whole square पर तोड़ रहे हैं जो तो number one में हमने formula बताया था ठीक है formula number one था देखिए A square का whole square मतलब A power 4 plus B square whole square B power 4 plus 2 AB तो 2 A square B square ठीक है RHS देखिए A square मतलब 16 B square मतलब A square B square minus 2 AB तचार दोना 8 AB हो गया यहां से यहां था clear अब बताये A power 4 plus B power 4 यहां समझेगा A power 4 plus B power 4 यह दोनों का अगर हम लोग एक मिले लेंगे तो equation number one में A power 4 plus B power 4 का मान क्या मिला है तो 8 minus A square B square इसके जगह हम put कर दिया 8 minus A square B square अब पहले से यह वह था 2 A square B square तो plus 2 A square B square LHS clear हो गया आरचेस जैसे था वैसे ही छोड़ दिये उसमें कोई छेड़ चार नहीं हुआ ठीक है अब आगे देखिए यहां पर 2 A square B square plus में है और A square B square minus में है तो यह को manage करेगा तो क्या जाएगा प्लस में A square B square होगा तो प्लस में A square B square आरचेस में भी है ठीक है यह दोनों आपस में क्या हो जाएंगे cancel हो जाएंगे यह सब क्या हो जाए cancel हो जाएंगे तो अब बताइए बाबु इधर 16 हो गया उधर 8 हो गया इस 8 को उधर ले जाएंगे तो 16 में 60 गट 8 और यह माइनस उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा मतलब कि 8 A B बराबर क्या जाएगा तो A B बराबर क्या हो जाएगा वन आंसर किलियर है चलिए आई होप आपको सेकंड में थर्ड भी समझ माया होगा वाबु कोस्चन्स नमर आज का लास्ट और 42 नमर ठीक है कि इसका जो फर्मूला होता है यह फर्मूला याद रखिएगा कि A power 4 plus A square B A square plus B power 4 बराबर A square plus A B plus B square A square minus A B plus B square ठीक है एक बर प्लस में एक बर माइनस में जैसे आप याद रखते हैं A square minus B square बराबर A plus B into A minus B उसी तरह से इसको भी याद रखिएगा ठीक है अब दिख ठीक है इसका मान 12 बराबर 4 बराबर 3 हो गया एक माइनस वाला A square minus A B plus B square के मान कितना दिया है चार दिया है अब इससी को हम घटाएंगे मतलब अगर इसको 1 माने और इसको 2 माने तो 1 में से 2 को हम क्या करेंगे माइनस करेंगे तो दिखिए साइन माइनस यहाँ पहले से माने कितना हो जाएगा minus 1 by 2 final answer बात के लिए रहे आज का class खतम हुआ हम लोग अलजबरा का next वीडियो जल्दी लेकर आएंगे ठीक है average का भी वीडियो डलती रहेंगे चलो आगे बढ़ते हैं आप ठीक है आज का class खतम रहेंगे बाए